नमस्कार दोस्तों, एनालिसिस ई क्लासेस में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और ये मैथ्स का दूसरा प्रैक्टिस सेट है। इसमें मैथ्स के 10 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं जो NTPC, group D, RPF, SSC GD और कई तरह के एग्जाम में कई बार इस बेस पे क्वेश्चन पूछ चुके हैं। चलिए हम लोग स्क्रीन पर दिए गए फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। और इस क्वेश्चन में आपको बताना है, एक दुकानदार एक किताब 14% की हानि पर बेचता है, यदि विक्रय मूल्य में की वृद्धि हो जाती है तो 6% का लाभ होता है, तो पुस्तक का क्रय मूल्य कितना होगा। कैसे इसको बनेगा? तो सिंपल सा क्वेश्चन में ये देखिए कि क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस क्या दिया गया है। तो क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस ये है कि 14% की हानि होती है तो उसको 6% का लाभ होता है। अब यहाँ पे 14% का हानि, ठीक है, और फिर 6% का लाभ। अब ये हमको बताइए कि 14 से 6 के पास जाने में उसको कितना का अंतर होगा। देखिए 14 से 6 के पास कैसे जाएगा, तो पहले 14 का हानि होगा, फिर 13 का हानि होगा, फिर 12 का हानि होगा, फिर ऐसा ही करते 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 वो 0 पे आएगा, ठीक है। फिर 0 के बाद 1 का लाभ होगा, फिर 2 का लाभ होगा, फिर 3 का लाभ होगा। यानी इसके बीच में 14 की हानि और 6 का लाभ के बीच में टोटल उसको कितना परसेंट का वृद्धि होगा, तो 20% का, ठीक है। यानी परसेंटेज में 20% और रुपए में कितना, 100 रुपये, रुपए में 100 रुपये, यानी 20% इक्वल टू 100। 20 का कितना गुना है 100, तो 5 गुना है। परसेंटेज के बदले में बटा में 100, तो 100 का भी कितना गुना, 5 गुना, कितना होता है, तो 500 होगा। क्वेश्चन में क्या बताना था, पुस्तक का क्रय मूल्य कितना होगा, तो 500 रुपये। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा जिसकी प्रत्येक भुजा 14 सेंटीमीटर लंबी है, ठीक है। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है, तो ये होता है रूट थ्री बाई फोर गुने भुजा स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे रूट थ्री बाई फोर भुजा का वैल्यू कितना दिया है, तो 14 सेंटीमीटर, तो 14 गुने 14, क्योंकि 14 भुजा का स्क्वायर होता है, ठीक है। ये कटेगा 7 बार में और ये कटेगा फिर 2 से, फिर 2 से कटेगा 7 बार में कटेगा, ठीक है। अब यहाँ पे बचा कितना हमारे पास, सात सत्ते उनचास, यानी उनचास रूट थ्री, उनचास रूट थ्री कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
यदि x by y equal to three by two है तो x square plus y square बटे x square minus y square का मान ज्ञात करना है। तो सिंपल से इसमें x और y का मान पुट करना है। तो पहले लिखा है यहाँ पे एक्स स्क्वायर, तो x का वैल्यू कितना है तीन, तीन का पावर दो कितना नौ, प्लस y का वैल्यू कितना है, y का वैल्यू है दो, तो दो का पावर दो कितना होता है चार। फिर यहाँ पे सेम वही होगा नौ, लेकिन क्या होगा सिंबल बदल जाएगा। तो देखिए कैसा है, नौ चार तेरह बटा में पाँच, तेरह बटा पाँच कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। सिंपल सा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें आपको बताना है राम की आयु पचपन वर्ष है और मोहन की आयु पच्चीस वर्ष है, कितने वर्ष पहले राम की आयु मोहन से तिगुनी थी, ये आपको बताना है। तो सिंपल सा यहाँ पे हम लोग ऑप्शन का सहारा लेके भी क्वेश्चन को बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि यह है राम, ठीक है, और ये है मोहन, और अभी वर्तमान में एज कितना है पचपन साल है, और मोहन का कितना है पच्चीस साल है। पहला ऑप्शन ट्राई कर रहे हैं पाँच, पाँच वर्ष पहले अगर इसमें से करेंगे तो कितना होगा, तो ये होगा यहाँ पे पाँच माइनस पाँच वर्ष माइनस करेंगे यानी पचास, ये कितना होगा बीस। अब इसका रेशियो कितना होगा पाँच रेशियो दो। क्वेश्चन में क्या पूछा है कि कितने वर्ष पहले तिगुनी चाहिए हमको, तीन गुना का रेशियो चाहिए, तो हमको यहाँ पे क्या रेशियो आया पाँच रेशियो दो, तो हमारा पहला ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम दूसरा ऑप्शन ट्राई करेंगे, ठीक है। अब हम लेते हैं दस वर्ष पहले, जैसे यहाँ पे एज राम का कितना है, अभी है राम का एज पचपन और मोहन का है पच्चीस। अब आते हैं ऑप्शन नंबर बी के पास, कितना वर्ष पहले है दस वर्ष पहले। तो अब जब अभी राम का एज पचपन है तो दस वर्ष पहले कितना होगा, तो पैंतालीस, ठीक है। इसमें से दस हम लोग माइनस कर लेंगे, मोहन से, मोहन के एज में से भी हम लोग दस वर्ष माइनस कर लेंगे तो कितना होगा, ये होगा पंद्रह। अब इसका रेशियो कितना होगा, पंद्रह तीन पैंतालीस यानी तीन रेशियो एक। क्वेश्चन में क्या पूछा है कि राम की आयु मोहन से तिगुनी थी, तो यहाँ पे बिल्कुल हो रहा है ना, यहाँ पे रेशियो क्या हुआ तिगुना हो रहा है ना, मोहन की आयु से राम की आयु तिगुना हो रहा है। तो हमारा क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। एक थैले में तीन लाल गेंद और चार हरी गेंद है। यदि हम यादृच्छिक रूप से एक गेंद का चयन करते हैं तो इसके हरे रंग होने की क्या प्रायिकता होगी। ये क्वेश्चन कैसे बनाइएगा, तो सिंपल सा ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं हम लोग कि देखते हैं कि लाल गेंद की संख्या कितना है, तो लाल गेंद की संख्या है तीन, ठीक है, और हरा गेंद का संख्या कितना दिया है, चार दिया है, यानी टोटल गेंद कितना हो जाएगा, तो टोटल हो जाएगा सात गेंद। मान लीजिए कि एक थैला है, ठीक है, एक थैले में तीन लाल गेंद और चार हरी गेंद है। अब उस थैले के अंदर से हम एक गेंद बिना देखे हुए निकालना है, तो आपको बताना था हरे रंग की प्रायिकता क्या होगी। तो जिस क्वेश्चन में जिस गेंद का पूछे उसका वैल्यू लिखेंगे ऊपर और टोटल नीचे। तो किसका पूछा है, हरे रंग की प्रायिकता। तो हरा रंग का गेंद की संख्या कितना है, चार, और टोटल गेंद कितना है, सेवन। चार बटा सेवन, चार बटा सेवन कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आठ मिनट छः सेकंड एक घंटे का कितना प्रतिशत है, ठीक है, कैसे इसको बनाइएगा, तो हमको निकालना था, प्रतिशत निकालना है। आठ मिनट छः सेकंड एक घंटे का, जिसके साथ का के की लगा हुआ है उसको हमेशा लिखेंगे नीचे। आप किसके साथ का के की लिखा है, तो एक घंटा, यानी एक घंटा को हम लोग लिखेंगे नीचे। ये हो जाएगा एक घंटे, अब क्या बचा ऊपर, आठ मिनट और छः सेकेंड बचा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम लोग सबको एक फॉर्म में चेंज करेंगे। जैसे यहाँ पे लिखा है घंटा में, तो इसको भी सेकंड में चेंज करेंगे। एक घंटे में टोटल कितना सेकंड होता है, तो छत्तीस सौ सेकंड है, ठीक है। अब आठ मिनट छः सेकंड को टोटल कन्वर्ट करेंगे सेकंड में तो कितना होगा, पहले कन्वर्ट कीजिए आठ मिनट को सेकंड में, तो आठ छक अड़तालीस, यानी चार सौ कितना होगा, चार सौ अस्सी सेकेंड प्लस में छः सेकंड ये, तो कितना हो जाएगा चार सौ छियासी सेकंड, ये हो जाएगा चार सौ छियासी सेकंड। और क्या निकालना है आपको, प्रतिशत। प्रतिशत का मतलब सौ से गुना कर देंगे, दो शून्य से दो शून्य कट गया। अब हमारे पास क्या बचा, छत्तीस और ऊपर चार सौ छियासी। ऐसा करते हैं हम इसको कट करेंगे कितना से, कट कीजिए आप इसको अट्ठारह के पास है, अठारह दूनी छत्तीस, और यहाँ पे कितना होगा अट्ठारह दूनी छत्तीस, बचा यहाँ पे कितना आठ चार बारह एक सौ छब्बीस, और ये कितना बार में कट जाएगा, तो अट्ठारह के बारह में एक सौ छब्बीस कितना बार में होगा, तो सात बार में होगा, ठीक है। अब हमारे पास क्या बचा, हमारे पास बचा सत्ताईस बट्टा दो, इसका फैक्टर करेंगे तो कितना होगा, तो ये होगा सत्ताईस का आधा कितना होता है, साढ़े तेरह। साढ़े तेरह कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इसमें बताना है एक ठोस घन का आयतन 216 सेंटीमीटर का पावर तीन है, तो इसका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा, ठीक है। कैसे इसको निकालिएगा, तो क्वेश्चन में क्या दिया गया है, घन का आयतन। तो घन का आयतन से हम लोग भुजा निकाल सकते हैं। तो घन का आयतन क्या होता है, घन का वॉल्यूम क्या होता है, ए का पावर थ्री। वॉल्यूम कितना दिया है 216, तो 216 इक्वल टू भुजा के पावर तीन, पावर तीन इधर आएगा तो क्या होगा, घनमूल में हो जाएगा 216 बराबर ए। तो ए का पावर, अब देखिए 216 किसका, किस नंबर का घनमूल 216 होता है, तो सिंपल सा छः का, यानी भुजा का वैल्यू कितना आ गया, छः आ गया, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन में क्या बताना है, इसका कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल बताना है कि कितना होगा। अब घन का कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना होता है, तो यहाँ पे निकालते हैं कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल, तो ये होता है सिक्स गुने भुजा स्क्वायर, ठीक है। सिक्स का वैल्यू सिक्स, भुजा का वैल्यू कितना आया है तो छः आया है, तो छः कितना बार, दो बार, तो छः गुने छः कितना होगा 216, सिंपल सा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कितना होगा तो 216, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। जब एक डाटा कार्ड को चौदह हजार नौ सौ पचास रुपये में बेचा जाता है तो तीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है। डाटा कार्ड का क्रय मूल्य ज्ञात करना है कि क्या होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन में ये देखिए कि चौदह हजार नौ सौ पचास रुपये क्या है, तो क्वेश्चन में स्पष्ट लिखा है कि चौदह हजार नौ सौ पचास रुपये में बेचा जाता है, यानी ये क्या है, सेलिंग प्राइस है, ठीक है। ये क्या है, सेलिंग प्राइस कितना लिख दिया है यहाँ पे, चौदह हजार नौ सौ पचास रुपये। अब प्रतिशत क्या है, तीस प्रतिशत क्या है, तो क्वेश्चन में पढ़िए, तो तीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है, यानी तीस प्रतिशत भी क्या है, सेलिंग प्राइस है, ये भी क्या है, सेलिंग प्राइस कितना है, तीस प्रतिशत का लाभ का मतलब कितना हो जाएगा, एक सौ तीस प्रतिशत, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, दोनों क्या है, सेलिंग प्राइस है, यानी इसको दोनों को हम बराबर में लिख सकते हैं, selling price equal to selling price, यानी एक सौ तीस प्रतिशत इक्वल टू चौदह हजार नौ सौ पचास, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। अब काटिए इसको तेरह से कटेगा क्या, जी बिल्कुल कटेगा, तेरह कम तेरह, एक बचा यहाँ पे कितना एक, तो फिर तेरह एकम तेरह, हमारे पास यहाँ पे कितना हुआ, यहाँ पे है उन्नीस और यहाँ पे मिला हमको तेरह, तो बचा छः, फिर तेरह पच्चे पैंसठ, बिल्कुल। अब नीचे प्रतिशत में क्या होगा, बटा में सौ होगा। अब सौ का ये कितना गुना हो जाएगा यहाँ पे, सौ में एक सौ पंद्रह से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन वन फाइव पर डबल जीरो, यानी ग्यारह हजार पाँच सौ रुपये क्या होगा इसका क्रय मूल्य होगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को आप लोग खुद से सॉल्व कीजिए और इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। तो I hope कि ये वीडियो आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you.